आचार चारनक्य का जन्म एक ब्रहमड परिवार में हुआ था और उन्होंने तक्ष सिला में अपनी सिख्षा प्राप्त की जिसे कोटल या विश्ण कुप्त के नाम से भी जाना जाता है। चारनक्य के अनसार पुर्सों के अपिक्षा महिलाओं में दो गुना जादा भूक, चार गुना जादा सर्म, छै गुना जादा साहज और काम बासना आठ गुना जादा होती है। आचार चानक के अनसार बेब कूफी करना, छलकपट का सहारा लेना, जूट बोलना, चाला खोना, क्रूर रहना, आदे, कुछ महिलाओं के व्यक्तित के प्राकृतिक दोस हैं। चानक के कहना था कि शाही परिवार, ना समझ इनसान, साप, आग और महिलाओं से हमेशा बचके रहना चाहिए। यह कभी भी घातक साबित हो सकते हैं। इनसान हो, जिसने कभी जूट ना बूला हो, लेकिन आचारे चानक के अनसार, जूट बोलने का जिम्मा केवल महिलाओं के ही पास है। हत्यारों से लेस इनसान और महिलाओं पर कभी विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह कभी भी धोगा दे सकते हैं। घीवन में कुछ सीखना हो तो उसके लिए भी आचारे चानक के ने रास्ते बताए हैं। चानक के अनसार अगर नंबरता सीखनी हो तो राज कुमारों से सीखनी चाहिए, वहीं संबाद की कलाव पंडितों से, जूट बोलना जुआरियों से और धोगा देना महिलाओं से सीखना चाहिए। लेकिन आचारे चानक के कहना था कि बे महिलाएं जो अपने पती के इच्छा के विरुद जाकर प्रत रखती हैं, तो इससे उनके पती की उम्र कम हो जाती है। इतना ही नहीं। वह स्वें अपने हाँ से अपने लिए नर्ग कदवार खोल देती हैं, और साथ ही वह अपने पती के लिए भी पतन का रास्ता तैयार करती है। आचारे चानक ने अपने कत्रों दोरा यह प्रमाणित किया था कि वह महिला को बस्तू से जादा और कुछ नहीं समझते थे। चानक के अनुसार प्रतेग व्यक्ति को अपने अच्छे समय के लिए धन और इस्त्री को बचा कर रखना चाहिए और बुरे समय में सबसे पहले इ महिलाओं को पुर्सों के अधिन रखा गया है। इसलिए उन्होंने भी महिलाओं को मर्यादा में बानने के लिए यह गथन कई हूँ। लेकिन आज के दोर में यह किसी भी रूप में ना तो उन से मेल खाते हैं और ना ही उन पर लागू होते हैं। प्रेम से भरी हुई हैं। इवनकार उसी का होता है जिसे बिना महनत के सब कुछ मिल जाता है। महनत से सुख प्राक्ट करने वाला व्यक्ति दूसरों की महनत का भी सम्मान करता है। जीवन के तीन मंत्र हैं। आनंद में बचन मत दीजी। क्रोध में उत्र मत दीजी। दुख में निड़े मत दीजिए। दिमान वही है जो अपनी कमियों को किसी के सामने उजागर ना करे। घर की गुप्त बातें, धनका विनास, दोस्तों द्वारा धोका, दूसरों द्वारा अपमान करना, मन की चिंता, इनको अपने तक ही सीमित रखना चाहिए। दूस्त व्यक्ति और काटों से बचने के केवल दो ही उपाय है, जूतों से उन्हें कुजल डालना चाहिए, या उनसे दूर रहना चाहिए। दूद के साथ मिलकर पानी भी दूद बन जाता है, उसी तरह हम भी अच्छे लोगों साथ मिलकर अच्छे बन सकते हैं, इसलिए हम अच्छे लोगों के साथ दोस्ती करनी चाहिए, वही संतान स्रेष्ट है जो माता पिता की भक्त है, वही माता पिता स्रेष्ट है जो संतान का पालन पोसन करते हैं, वही मित्र स्रेष्ट है जिस पर वरोसा किया जा सकता है, इस वर्स की आयू में व्यक्ति का जो चहरा रहत की अपनी कमाई की देन है सरीज से सुन्दर होने वाली महिला आपको केवल एक रात खुशी दे सकती है लेकिन दिल से सुन्दर होनी वाली महिला आपको जिंदगी भर सुख देती है इसलिए दिल से सुन्दर होनी वाली महिला के साथ बिवा करना ज़्यादा अच्छा होगा एक राजा की तागत उसकी सक्ति साली बोजाओं में होती है, ब्रहमबड की तागत उसके आध्यात्मिक ग्यान में और एक औरत की तागत उसकी खुबसूरती यौवन और मदर बाड़ी में होती है। दोस्तों अगर आप और वी वीडियोज देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल All Quartz Lifetime को सब्सक्राइब कर लें और Well Notification को भी On कर लें। साथ ही मुझे आप Instagram, Facebook और Twitter भी फोलो कर सकते हैं। इनका लिंक आपको वीडियो को दिक्सिन वाक्स में मिल जाएगा।